ज़ंञी चापज जिले के कटवत के ग्रामिणों ने कलेक्टरेट का घिराव कर दिया गाउ में बीजा कबजा की सिकायत लेकर सेकरो ग्रामिण चारागा की जमीन पर आतिकरमण हटाने की मांग को लेकर कलेक्टरेट पहुँचे और साथ दिनों में कारवाही नहीं होने पर भूख हर्ताल वह चक्का जाम की चितावनी दी है। ग्रामिनों की सिकायत पर ततकाल कलेक्टर ने कारवाही के आदेश दिये हैं। जांजगी चापच जिले की नवगर बलाग के कटोथ गाउं के सेकडो ग्रामिनों ने कलेक्टरेट का घिराव कर दिया। गाउं में हो रहे बेताहासा बेजा कबजा की सिकायत लेकर पहुँचे ग्रामिनों ने कलेक्टरेट के मेन गेट का रास्ता रोक कर करीब घंटे भर तक नारे बाजे की। इस बीच कलेक्टर जिदेन सुकला पहुँचे और उन्होंने ग्रामिनों से ग्यापन लेकर मौके पर ही एंधियम मेंका प्रथान को गाउं का निरिक्षण करने और नियमा नुसार वैध्यानिक कारवाई करने का आदेश दिया जिसके बाद माहोल सांथ हुआ ग्रामिनों ने चासुत्रीय मांगों का ग्यापन कलेक्टर को सौपा है जिसमें मुख्य रुप से गाउं की दस एकर चारागा की जमिन पर हुए बेजा कबजा को हटवाना थाई स्कूल के लिए प्रस्तावित भूई पर भी कबजा किया गया है उसे मुख्त करना मविस्यों के लिए चारागा के लिए जमिन सा रिक्षित करना सामील है ग्रामिनों ने साथ दिवस के अंदर कारवाही नहीं होने पर वो खर्ताल और चक्का जान की चेतावनी दी है लोग जो पंचयत का प्रस्तावित जमीन है मंडी गठान और खेलका मैदान और हाई स्कूल इसमें अतिक्रमड किया हुआ है उस अतिक्रमड को हम हटवाना चाहते हैं हमारे पश्वों के चारागार के लिए व्यवस्था नहीं है इसलिए हम कलेक्टर महोदै से आवेदन द हम चाहते हैं जितने अतिक्रमड किये हैं वहड़ जाए है कि कलेक्टर साहब आश्वासन दिये हैं मैं तत्काल कार्यवाही करूंगा हो गए आपको आश्वासन देता हूं बोले हैं करेक्टर महोदै अभी तो हाल 200 एकड के निकालना जोर रही है तीन सब एकड़ एक कमके अभी गठान है और पंद्रा इकड करीवन के खेल का कुटके हैं और मंडी दस इकड़के हैं यहां सब आभी बारी बक्रीक उस्यार उस्यार सब लगा दिये हैं और धान भी लग गया है अभी जर्वा बच्छरी चराए महामला दिक्का जह ग्राम पंचेद कटाओत के जो ग्रामिण है यहां आज पहुंचे में उनके द्वारा ग्राओ मे अति ग्रमण संबंदी फिए ग्याफन दिया गया है उसमें उनके द्वारा कारवाही की मां कि गई जिसमें कलेटर महोते द्वाररा आदेशित किया गया है कि मौका को निरिक्षन क करके जो भी वैधानिक कारवाई है नियम नसर वो करना है तो तत सम्वन में मेरे द्वारा निरिक्षन किया जाएगा और उसके पर चाद नियम नसर वैधानिक कारवाई की जाएगा